Dear student, we have to discuss about the eco-intelligent education for a sustainable future life. हमने बहुत सी बातें की और उन बातों को जब हम बच्चों के साथ शेयर करते हैं, उस शेयर करने से हमें क्या फ़ायदा होगा। हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात की, अर्बनाइजेशन की बात की, हमने उन काजेज़ की बात की जो काजेज़ हमारे इस प्लेनेट के ऊपर प्रॉब्लम बन रहे हैं, हमने उसकी बात की। इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, उसका जो एक हल है वो है emotional bonding with the planet, with the natural world. देखिए, एक बच्चे के अंदर जब इस दुनिया के बारे में गुफ्तगू करेंगे और ये उसे समझाने की कोशिश करेंगे कि ये दुनिया क्या थी, हमने मुख्तलिफ़ औक़ात में जब तरक्की की उसमें इस दुनिया के ऊपर क्या असरात मुरत्तब हुए, अगर हम इसको कंट्रोल नहीं करेंगे तो ये दुनिया किस तरह तबाही की तरफ चली जाएगी। जिस तरह हमने फ्लड की मिसाल दी थी कि हमारे पास जो ग्लोबल वार्मिंग है उसकी वजह से फ्लड आ सकते हैं, उससे तबाहियाँ मच सकती हैं। अब ये तमाम चीज़ें जब आप उसको बताएंगे और अब हमें किन किन चीज़ों से रोकना है, अब ये जो रोकने का अमल है ना, उसके लिए ज़रूरत है आपकी इमोशनल बॉन्डिंग। देखिए, मेरे लाइफस्टाइल के अंदर एक हिस्सा बन गया है, मैं उसकी एग्जांपल आपको दूंगा कि मैं एयर कंडीशन के बगैर नहीं सो सकता। अब ये मेरे लाइफस्टाइल का है। अब मुझे ये भी अवेयरनेस हो गई कि मैं जो एयर कंडीशन इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं उसकी दो काज बन रहा हूँ, ग्लोबल वार्मिंग की भी काज बन रहा हूँ और मेरे साथ जो दूसरा घर है जहाँ पे एयर कंडीशन नहीं है, मैं उस घर के अंदर फर्दर हार्डनेस पैदा करने के भी काज बन रहा हूँ। जब मुझे ये क्लियर हो जाएगा।
और मैं ये अंडरस्टैंड कर जाऊंगा, तो अब मेरे बिहेवियर में क्या चेंज आएगी? इसका मतलब है कि मैं यूज़ करूं पर नीड बेस पे चला जाऊंगा। यानी अगर मुझे बहुत ज़्यादा हार्डनेस हो रही है, यानी मैं आम एक आम सी ज़िंदगी की आपको एग्जांपल दूं कि जहाँ पे मैंने 16 सेंटीग्रेड या 20 सेंटीग्रेड पे चलाना है, तो मैं फिर क्या करूँगा, 26 या 28 पे ले जाऊँगा। कि मैं अपने लाइफस्टाइल को भी नहीं बदल सकता, उसको भी चेंज नहीं कर सकता, और दूसरी तरफ मुझे ये भी अवेयरनेस है और मुझे अपने प्लानट से भी जो है ना इमोशनल अटैचमेंट हो गई है, मैं अपना प्लानट भी ख़राब नहीं करना चाहता। अगर हम ऐसी इमोशनल बॉन्डिंग करने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर यूँ समझ लें कि हम जो फ्यूचर लाइफ देख रहे हैं, हम जो सस्टेनेबल सोसाइटी की बात करते हैं और हम फ्यूचर के अंदर देख रहे हैं कि एक सस्टेनेबल सोसाइटी हमारे पास होगी, उसके अंदर जो नुकसानात हम देख रहे हैं, पानी है, उसके बाद आलूदगी है, जितने भी हमने एस डी जीज़ के अंदर बातें की हैं, उनको हल करने में अंडरस्टैंड करने के बाद मेरे फ्यूचर लाइफ स्टाइल के अंदर मामूली रद्दोबदल आ जाएगा। और ये जो चेंज होगी, ये पहले तो नंबर पे तो सेंस ऑफ वंडर होगा कि भाई जब मुझे ये बताया जाएगा, अटेंटिव किया जाएगा, मुझे सुनाया जाएगा दुनिया क्या थी, क्या है, हमारी गलती से क्या हो सकती है, फिर मेरी फीलिंग्स डेवलप हो जाएंगी। उन फीलिंग्स से क्या होगा कि मेरा जो इनर लाइफस्टाइल है वो इंटरनल चेंज आएगी मेरे अंदर। अब देखिए, हम ये तो नहीं कह सकते कि हम लाइफस्टाइल चेंज कर देंगे, नहीं कर सकते। आप मुझे कहें कि मैं गाड़ी छोड़ दूं चलाना, मैं गाड़ी चलाना छोड़ नहीं छोड़ सकता, क्योंकि अब ये मेरे लाइफस्टाइल का हिस्सा हो गया है। हाँ, मैं ये कर सकता हूँ कि मैं बिला वजह गाड़ी नहीं चलाऊंगा, ये मैं अपने लाइफस्टाइल में ला सकता हूँ। यानी अगर मुझे ज़रूरी किसी जगह पे जाना है, कोई मजबूरी है जहाँ पे जाना है, तो मैं फिर गाड़ी यूज़ करूँगा।
जहाँ कहीं मैं देखूँगा कि यहाँ पे मैं गाड़ी के बगैर भी काम कर सकता हूँ तो वहाँ पे मैं गाड़ी के बगैर काम करूँगा। अब देखिए हमारे, अब मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा। हमारा जो लाइफस्टाइल है ना, अभी तक हम इस सेंस में नहीं आए, हमने इससे पहले भी डिस्कस किया था। अभी हम अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे, सोसाइटी के तौर पे भी अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे, कुछ फैसिलिटीज़ की अवेलेबिलिटी का भी इशू है। एडवांस कंट्री, वेस्टर्न कंट्री के अंदर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर भी जो है ना वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे आते हैं और दे डोंट माइंड इट। हमारे यहाँ दो इश्यूज हैं डेवलपिंग कंट्री के अंदर। हमारे कल्चर में पहले नंबर पे तो हमारे पास अवेलेबिलिटी नहीं है, यानी कि अगर हम कहें कि अच्छी ट्रांसपोर्ट हो जिसके अंदर जो है ना मेरा टाइम भी सेव हो और मुझे प्रॉब्लम भी ना हो, अवेलेबिलिटी का इशू है। दूसरे नंबर पे हमारे मिजाज का इशू है कि हम मिजाजन भी हम नहीं करना चाहते। अब इसके लिए हमारे पास क्या होगा, अब ये अंडरस्टैंड कराने के लिए ये एक स्लो लर्निंग प्रोसेस है। हमारे लाइफस्टाइल को जो है या हमारे कल्चर को जो है हम उसको चेंज नहीं ला सकते, बल्कि हम मुख्तलिफ प्रोग्राम्स करके एकेडमिक्स और अदर्स जो है ना वो बच्चों के अंदर सेंस ऑफ द वर्ल्ड अगर हम डाल दें तो उससे ये हो सकता है कि वो अपने लाइफस्टाइल को मॉडिफाई कर लें। चेंज तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन मॉडिफिकेशन पॉसिबल है।